नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं News18, मैं आपके साथ विनय अग्निहोत्री। हमारे साथ जुड़ चुके हैं बॉलीवुड राइटर अमित तिवारी आनंद जी। सर बहुत बहुत स्वागत है News18 पर।
थैंक यू सो मच, आपने मुझे इनवाइट किया, अ, इसके लिए मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आपका।
ए, सर कैसे शुरुआत होती है आपकी बॉलीवुड स्क्रिप्ट राइटर बनने तक की, झीलों की नगरी भोपाल से और माया नगरी, कुछ इसके बारे में बताएंगे?
अ, लिखने का रुझान कभी था नहीं, अ, लेकिन कॉलेज के ज़माने में भी प्ले लिख देता था, या मेरे पिताजी बहुत अच्छे राइटर हैं डॉक्टर मोहन तिवारी आनंद जी, तो घर में पढ़ने का बहुत था, शुरू से पढ़ना। मेरे गुरु डॉक्टर एम सईद आलम साहब ने भी मुझे बहुत प्रेरित किया पढ़ने के लिए दिल्ली में जब मैं थिएटर करता था। तो पढ़ाई मेरे काम आ गई, मेरे लिटरेचर से लगाव, मेरा पढ़ना उसको बार-बार, वो मेरे काम आ गया, शायद इमेजिनेशन मेरे काम आ गया। तो ज़िंदगी में, अ, जब आप बहुत बड़े-बड़े सपने देख लेते हो और उनको साकार करना चाहते हो, तो आप कई तरीके ढूंढते हो कि यार ये काम नहीं कर रहा तो मैं ये कर लेता हूँ, ये काम नहीं कर रहा तो वो कर लेता हूँ, और इसी सिलसिले में राइटर बन गया। ऐसा राइटर बनने के लिए नहीं निकला था घर से। जी।
सर, अभी हाल ही में नवाज, नवाज साहब की मूवी रिलीज हुई है टिकू वेड्स शेरू, आप उसके स्क्रिप्ट राइटर भी हैं, तो कैसे मिली आपको ये मूवी और कब से आप इसमें वर्क कर रहे थे?
जी, मुझे, अ, ये फिल्म इरफान खान साहब और कंगना रनावत जी के साथ अनाउंस हुई थी 2013 में, और ये बहुत तामझाम के साथ अनाउंस हुई थी, इंडो फ्रेंच कोलैबोरेशन था और सब कुछ था, लेकिन ये फिल्म किन्हीं कारणों से बन नहीं पाई कई सालों तक, और फिर हमारे बीच इरफान साहब नहीं रहे अनफॉर्चुनेटली। फिर नवाज साहब से रिक्वेस्ट की गई कि आप ये फिल्म करें, कंगना जी एज अ प्रोड्यूसर जुड़ी और अमेज़ॉन आ गया और फिल्म बन के आप सबके सामने है। तो हर फिल्म की अपनी एक जर्नी होती है, बनना होता तो ये फिल्म 3 बार बन जाती, आज से कई सालों पहले बन जाती, लेकिन इसको अभी बनना था, nawazuddin siddiqui अवनीत कौर साहब के साथ ही बनना था, तो उन्हीं के साथ बनी। और उससे मुझे, मैंने सीखा भी कि लाइफ में जब जो चीज़ होनी है तभी होगी, आप कुछ भी कर लीजिए, आप कितना भी प्लान करो वैसे नहीं होगा। जैसा एनर्जी या ऊपर वाला कहे, मानने वाले जो मानते हैं कि आप जैसा सोचेंगे शायद वैसा ना हो, लेकिन आप जो चाहेंगे वो तो होगा।
सर एक सवाल ये भी बनता है कि सर जो, जो लोग आप बॉलीवुड की स्क्रिप्ट राइटर हैं, आपने मूवी को, इतनी बड़ी मूवी को आपने स्क्रिप्ट राइटर रह चुके हैं, तो आप इसके लिए कितना अध्ययन करते होंगे, किन किन किताबों को पढ़ते होंगे, क्या आपका डेली रूटीन रहता होगा?
जी। जी।
क्योंकि स्क्रिप्ट राइटर बनने के लिए हमको बहुत चीज़ें, जब हम कुछ ज़्यादा पढ़ते हैं तब तो हम दो शब्द लिख पाते हैं।
देखिए, मैंने जो भी पढ़ाई की, मैंने लिटरेचर पढ़ा, जैसे तमस हुआ, भीष्म साहनी साहब का, प्रेमचंद जी की किताबें पढ़ी, शुरुआती दिनों की बात बता रहा हूँ। धीरे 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 फिर आप बायोग्राफीज़ के पास चले जाते हो, ऑटोबायोग्राफीज़ के पास चले जाते हो, निब-, ए, नाटक पढ़ना शुरू कर देते हो, तो आपका दायरा बढ़ता जाता है, आप स्क्रिप्ट पढ़नी शुरू करते हो। लेकिन मुझे जिन चीज़ों ने सबसे ज़्यादा हेल्प की वो है इमेजिनेशन मैं कहूँ, और इमेजिनेशन उन राइटर्स की वजह से जिन्होंने अपनी लेखनी को इस तरह से लिखा कि वो आपको दिखाई देने लगता है। जैसे
सर एक सवाल ये भी बनता है, जो आज के जो यूथ हैं फिल्म इंडस्ट्री में जाना चाहते हैं बॉलीवुड के लिए, लोग बॉम्बे लोग लाखों लोग जाते हैं सालाना, अपना फ्यूचर देखते हैं, भविष्य देखते हैं, तो जो लोग जाते हैं सर उन क्या बॉलीवुड उनको एक्सेप्ट करता है? नेपोटिज्म बहुत सारा चलता है, हमें आए दिन खबर सुनने को मिलती है कि नेपोटिज्म चल रहा है, तो क्या है जैसे कि कोई स्क्रिप्ट राइटर है, कोई एक्टिंग करना चाहता है, वो कैसे सक्सेसफुल एज अ राइटर या फिर एक्टर उभर उभर के बने, किन किन बातों को उनको ध्यान रखना चाहिए? आप स्क्रिप्ट राइटर उनको क्या टिप्स देना चाहते हैं?
मैं बेसिकली मैं एक्टर हूँ, मैंने थिएटर किया भोपाल में, दिल्ली में, और फिर मैंने पूना फिल्म इंस्टीट्यूट से दो साल का डिप्लोमा भी किया है एक्टिंग में। तो चाहे वो एक्टिंग हो चाहे राइटिंग हो, है तो सब इमेजिनेशन, सब हमारा एक ही फील्ड है जुड़ा हुआ है। मैं आज भी एक्टिंग करता हूँ, प्रैक्टिसिंग एक्टर भी हूँ और लिखता भी हूँ रोज़। और मुझे तो ऐसा नहीं लगता कि हिंदी फिल्म इंडस्ट्री को चलाने वाले जो लोग हैं वो नेपोटिज्म करते हैं। मुझे तो ऐसा लगता है कि जो लोग नेपोटिज्म नेपोटिज्म का झंडा लेके बहुत ज़्यादा भागते हैं वो सबसे ज़्यादा नेपोटिस्ट वही हैं, लेकिन दूसरों का लोगों को ज़्यादा दिखाई देता है। और नए लोगों के लिए मैं एक ही बात कहूँगा कि भैया कुछ सीखो, पहले पढ़ो, कुछ काम करो, मेहनत करेंगे अगर आप, कुछ सीखने की कोशिश करेंगे तो आप कहीं ना कहीं पहुँचेंगे। अगर आप अपने घर में अपने रूम में बैठ के सिर्फ इमेजिन करेंगे कि मैं भैया मैं बहुत बड़ा राइटर बन जाऊँ या बहुत बड़ा एक्टर बन जाऊँ, तो वो तो होने से रहा। कि और बॉम्बे बहुत खुले हाथों से स्वागत करता है। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री के बारे में एक बहुत अच्छी बात है, वहाँ ना तो ज़ात, धर्म, लिंग, भाषा किसी भी चीज़ का भेद नहीं है। अगर आपके पास थोड़ा सा भी टैलेंट है, और टैलेंट के बारे में मैं एक बात बोल दूँ, लोग टैलेंट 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 ढूंढते फिरते हैं, टैलेंट कुछ नहीं है। अगर मेरे गुरु हैं अरविंद पांडे साहब, मैं भी पहले बहुत ढूंढता था टैलेंट क्या है, टैलेंट क्या है, टैलेंट क्या है, तो मेरे गुरुजी ने मुझे कहा था कि talent is your ability to work hard. आप कितनी मेहनत कर सकते हो अपनी ज़िंदगी में, हाँ थोड़ा सा दिमाग तो होना चाहिए, लेकिन अगर आप मेहनत करते हो, एक ही चीज़ में लगे रहते हो लगन के साथ, तो आपका होगा ही होगा। ऐसा नहीं हो सकता कि आप सक्सेसफुल ना हो।
सर आप आपकी इस जर्नी के दौरान अगर मैं बात करूँ कि जो आपका जो आइडियल पर्सन या गुरु कह लें, सबसे ज़्यादा या फैमिली में कोई आपका फ्रेंड सर्कल सबसे ज़्यादा कि, किसका सपोर्ट रहा इस आपकी इस अभी तक की जर्नी में?
जी। आ, मेरे माता पिता श्रीमती शारदा तिवारी जी, अगर मैं आज ज़िंदा हूँ तो उन्हीं की वजह से हूँ। मैं बीच में बहुत बीमार था और आज मैं अगर कुछ भी कर पा रहा हूँ तो मेरी मदर हैं, मेरे फादर हैं, मेरे फादर का बहुत बड़ा योगदान है पढ़ने लिखने में, अभी तक बॉम्बे में जो सर्वाइव किया उनका बहुत सपोर्ट रहा है। मेरी वाइफ है, जिन्होंने डॉक्टर होने के बावजूद एक ऐसे लड़के से शादी कर ली जो कुछ भी नहीं कर रहा था दुनिया की नज़रों में, शायद उनके परिवार की नज़रों में भी कुछ भी नहीं कर रहा था, लेकिन उन्होंने मुझसे शादी की। तो दोस्तों का साईं कबीर साहब हैं, इरफान साहब हैं, इरफान साहब का मैं ज़िंदगी भर एहसानमंद हूँ। मेरे गुरु रज़ा मुराद साहब हैं, अरविंद पांडे सर हैं, जय बंसल मेरे एक सीनियर हैं जिन्होंने मुझे शुरुआती दिनों में अपने घर में रखा, खाना खिलाया, बहुत सपोर्ट किया, उनका मैं बहुत एहसानमंद हूँ। तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं, बहुत लंबी लिस्ट है।
सर अगर मैं बात करूँ कि जो आपके अपकमिंग जो प्रोजेक्ट हैं उनके बारे में कुछ बताना चाहेंगे और कौन सी मूवीज़ या फिर वेब सीरीज़ जो आने वाली हैं आपकी?
आ, आने वाले प्रोजेक्ट में मेरी एक फ़िल्म है सॉफ्टी वेड्स पिंटू, वो इंडिया के काफ़ी ख्यातिनाम डायरेक्टर डायरेक्ट करने वाले हैं और लिखा मैंने ही है उसको। आ, बाकी डिटेल्स मैं अभी नहीं बता सकता। बाकी एक मेरी फ़िल्म है गिलहरी, जो कि N F D C writers lab का पार्ट थी, वो भी बहुत जल्दी शुरू होने वाली है। और भी कुछ प्रोजेक्ट्स हैं, जैसे एक वेब सीरीज़ है हॉटस्टार के लिए। बाकी चीज़ें चल रही हैं, एक्टिंग भी कर रहा हूँ और ऊपर वाले ने चाहा तो अगले साल तक कुछ चीज़ों में एक्टिंग करता हुआ भी दिखाई दूंगा।
सर आखिरी सवाल ये है कि जैसे कि अगर हम साउथ की तरफ जाऊँ, साउथ इंडस्ट्री में बहुत अच्छी अच्छी हालिया में अगर देखें तो जो है के जी एफ जैसी, आर आर जैसी, बाहुबली जैसी मूवी ने काफ़ी अच्छा अपना स्कोर किया है और काफ़ी इनके आंकड़े देखें तो क्या आप उस तरह की आप स्क्रिप्ट के बारे में कुछ सोच रहे हैं कि मुझे उस तरह की स्क्रिप्ट लिखना है और उस तरह की हम जो है मूवी हम हिंदी सिनेमा में भी लाएँ हमारे बॉलीवुड में?
नहीं, ऐसा तो देखो भैया, कोई फिल्म 500 करोड़ कमाती है, 600 करोड़ कमाती है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मतलब मैं अपना पर्सनली अगर आपको बताऊं तो मेरा तो ये है कि आ, कहानी मन में आनी चाहिए। जो भी कहानी है, जैसे ये टिकू वेड्स शेरू की फिल्म है या गिलहरी है, कोई भी कहानी है, पहले वो आपके दिल में आती है, आपको लगता है कि यार ये कहानी मुझे कहनी है, तो हम लिखते हैं, कोशिश करते हैं कि बन जाए। अब ये सोच के तो नहीं बनाते कभी कि भैया के जी एफ की तरह फिल्म बनानी है या बाहुबली, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है सारी फिल्म इंडस्ट्री हमारे इंडियन फिल्म इंडस्ट्री ही है और सब अच्छा कर रहे हैं, अच्छी बात है, पूरे हिंदी, मतलब भारतीय सिनेमा उद्योग के लिए बहुत अच्छा है। तो लेकिन मतलब आज लोग कहते हैं कि हिंदी फिल्में वहाँ से, तो हमेशा ऐसा हुआ है कि डॉन को जो जावेद अख्तर साहब और सलीम साहब ने लिखा था, बच्चन साहब की जो फिल्म थी, और वो हमारे आदरणीय रजनीकांत साहब ने भी उस सेम स्क्रिप्ट पे काम किया बिल्ला के नाम से। तो ऐसी भी बहुत सारी एग्जांपल्स हैं जो हिंदी फिल्मों का साउथ में गई हैं और साउथ से, जैसे कि राजा बाबू है जिसमें गोविंदा साहब ने एक्टिंग की, वो साउथ की किसी फिल्म का रीमेक है। तो हमेशा से ये सब चलता रहा है कि कोई वहाँ से इंस्पायर होकर यहाँ बनाता है, कोई यहाँ से इंस्पायर होकर वहाँ बनाता है। तो हम एक ही पूल में हैं और हिंदी फिल्मों की कई बार यूरोपियन फिल्म्स ने कॉपी किया है या हॉलीवुड ने कॉपी किया है। तो ये सब तो इंस्पिरेशन की बात है, कोई कहीं से थोड़ा लेता है, कोई भी ओरिजिनल कहानी तो बहुत ज़्यादा नहीं ही होती है। कहानियाँ तो वो, क्योंकि हम इंसान हैं, एक जीन पूल है और एक तरह का ही हमारा व्यवहार है ऑलमोस्ट, तो कहानियाँ भी एक जैसी ही होंगी। तो मुझे नहीं लगता कि मैं मतलब कि ये सोच के कि कोई फिल्म 500 करोड़ कमाती है तो मैं अब वैसी फिल्म लिखूँ। हाँ, पैसे चाहिए तो थोड़ा ऐसी फिल्में ज़्यादा लिखी जाएंगी अब, जिससे कि बिजनेस की तरफ ओरिएंटेड हों, लेकिन जिनमें एक कहानी भी हो।
आपने टिकू वेड्स शेरू की बात की, नवाज सर से उसे मूवी के दौरान मैं बात करूँ तो क्या बातचीत हुई, अपना कुछ एक्सपीरियंस शेयर करना चाहेंगे आप मूवी के दौरान?
नवाज सर के साथ मेरी बहुत ज़्यादा बातचीत नहीं हो पाई, क्योंकि वो जिस तरह से मैं उनको देखता हूँ बहुत बड़े अदाकार हैं, बहुत बड़े अभिनेता हैं। एक चीज़ हुई कि जब आ, फिल्म की पार्टी, आ, फिल्म की शूटिंग ख़त्म हो गई थी तो उन्होंने एक नया घर बनाया नवाब के नाम से, और बहुत अच्छा बंगलो है। और ये बहुत बड़ी बात है कि एक एक्टर ने, जिनको शायद उनके रिश्तेदारों घर वालों ने भी कभी ये नहीं सोचा था कि एक्टर बनेंगे, क्योंकि उस ज़माने में जो एक्टर की परिभाषा थी वो कुछ और थी, उन्होंने एक्टिंग करके अपने लिए एक बंगलो बनाया है बॉम्बे जैसे शहर में, जहाँ एक कमरा लेना भी बहुत बड़ी बात है अपना, या किराए पे लेना भी एक काफ़ी बड़ी बात ही है। तो उनके उस घर में पार्टी थी और सभी लोग रात में जा चुके थे, तो मैंने भी उनका सर इजाज़त चाहूँगा, तो उन्होंने मुझे हाथ पकड़ लिया और बोले कि आप बताइए मैंने आपका शेरू अच्छे से निभाया कि नहीं। तो मैं कहा सर कैसी बात कर रहे हैं आप, <laughs> मैं आपको क्या बता सकता हूँ, आप बहुत बड़े हैं मुझसे, बहुत मतलब काम में बहुत बड़े हैं, एज के बारे में नहीं कह रहा हूँ। तो नहीं, तो सर ने फिर मेरा हाथ पकड़ लिया कि नहीं आप बोलिए कि आप, मैंने कहा सर आप आप क्यों बोल रहे हैं मुझे, नहीं अभी शूटिंग का दो दिन और है ना, उसके बाद मैं तुमको तू भी बोल दूंगा, लेकिन अभी आप हैं, अभी राइटर हैं आप मेरी फिल्म के। तो मैंने कहा सर मैं क्या बोलूँ आपको, मैंने सिर्फ इतना कहा कि सर आपको देख के, इरफान साहब को देख के ही तो हम इस शहर में रह रहे हैं। बेसिकली मैं एक एक्टर हूँ और इस शहर में सर्वाइव करने के लिए सारी चीज़ें चल रही हैं, सारा कुछ हो रहा है। तो अगर आपने अपना मकाम हासिल किया है तो हम भी आपको देख के, जैसे वो अकबर बीरबल की कहानी में है ना कि एक आदमी को पानी में खड़े होने की सज़ा दी जाती है ठंड के मौसम में, और वो दिन भर किले में एक दिया जल रहा है, मशाल जल रहा है या दिया जल रहा है, उसको देख के गर्माहट, उसके भरोसे खड़ा रहता है। तो nawazuddin siddiqui, इरफान खान या और भी जो जयदीप अहलावत, आपके विजय वर्मा या राजकुमार राव, नसीरुद्दीन शाह, ये सब भी हमारे लिए वही किले पे रखे हुए दीपक हैं जिनको देख के हम सब ठंडे पानी में खड़े हुए हैं और इंस्पायर हो रहे हैं। और हम भी सोचते हैं कि कर आज इनका मकाम बन गया, आज इन्होंने अपने मन का काम कर लिया, हम भी एक दिन कर लेंगे।
सर, आप भोपाल से ही बिलोंग करते हैं, क्या भोपाल और मध्य प्रदेश के लिए कुछ स्क्रिप्ट लिख रहे हैं या, या आने वाले समय में कुछ मूवी या फिर वेब सीरीज ये जो मध्य प्रदेश का जो कल्चरल है, यहाँ पे ट्राइबल से ज़्यादा कम्युनिटी है, तो क्या कुछ इस बारे में कुछ आप लिख रहे हैं?
मेरी फिल्म गिलहरी जो है, गिलहरी द स्क्विरल, वो N F D C writer club में थी, मैंने पहले भी बताया आपको। वो बुंदेलखंड में सेट है, खजुराहो के पास हमने एरिया भी देख लिया है और पूरा वहाँ के गांव में ही शूटिंग है, वहाँ के ही हम एक्टर्स के साथ काम करने वाले हैं जो लोकल यहाँ के लोग हैं, तो वो फिल्म है। और एक और फिल्म जो मेरी सॉफ्टी वेड्स पिंटू है, वो भी खजुराहो में ही छतरपुर में बेस्ड है और इट्स अ कॉमेडी फिल्म और मेजरली वहीं के लोगों को लेके, और बॉम्बे से तो कलाकार आएंगे, हीरो हीरोइन और बाकी एक्टर्स। लेकिन मेरी अधिकतर कहानियाँ मध्य प्रदेश में ही हैं अभी तक। देखिए बाहर की लिखता हूँ क्या नहीं लिखता हूँ, लेकिन अभी तक का जो भी मेरा मटीरियल है वो सब यहीं का है।
अच्छा, आप मध्य प्रदेश की बात कर रहे हैं कि या जो मध्य प्रदेश के जो लोग एक्टिंग कर रहे हैं, जैसे कि मध्य प्रदेश नाट्य अकेडमी भी है भोपाल में, क्या यहाँ के कुछ जो होनहार स्टूडेंट्स हैं उनको मौका मिलेगा आपकी?
एम पी एस डी से मेरा बहुत लगाव है। जब अभी दो साल पहले मैं वहाँ पे गेस्ट फैकल्टी की तरह पढ़ाने भी गया हूँ और उस बैच के सभी बच्चे मेरे से आज भी कनेक्टेड हैं। बॉम्बे में आ गए हैं कई लोग, विनय हैं जिसमें से काफ़ी लोग हैं, अमन है, कई बच्चे हैं और बहुत अच्छा कर रहे हैं वो बच्चे, एक्टिंग भी कर रहे हैं, कुछ लोग प्रोडक्शन में भी काम कर रहे हैं, कुछ प्ले बना रहे हैं वहाँ पे। तो एम पी एस डी तो गोल्ड माइन है एम पी के बच्चों के लिए और पूरे इंडिया के बच्चों के लिए बहुत अच्छा काम हो रहा है। अभी के डायरेक्टर साहब का काम भी मैं बहुत अप्रिशिएट करता हूँ, टीकम जोशी जी को। पर्सनली मैं उनको नहीं जानता हूँ, लेकिन बहुत अच्छा काम हो रहा है एम पी एस डी में और मुझे लगता है कि गवर्नमेंट को उनको और ग्रांट देना चाहिए और सपोर्ट करना चाहिए कि यहाँ से गरीबों के बच्चे, क्योंकि वो फ्री में रखते हैं, फ्री में पढ़ाते हैं और स्टाइपेंड भी देते हैं, बहुत अच्छी बात है।
Thank you so much sir, News18 से बात करने के लिए।
Thank you so मच आपका, आप आए और हमारे से बातचीत की, बहुत बहुत धन्यवाद।